हेलो दोस्तों, दाल तो आपके भी घर में ज़रूर से ज़रूर बच जाता होगा। अब गर्मी के दिनों में या किसी भी दिन में दाल जब बचता है तो होता है कुछ दाल का क्या किया जाए। यहाँ पर मैं बचे हुए दाल से आपको मिस्सी रोटी बना करके दिखलाऊंगी और बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस paratha बना करके दिखलाऊंगी। आप एकदम मेरे ही तरह तरीके से बनाइएगा तो आपका बहुत ही गजब का स्वाद वाला paratha और मिस्सी रोटी बन के तैयार हो जाता है। देखिए दाल मेरी बची हुई थी और एक दिन पहले की दाल थी तो दाल एकदम जम करके गाढ़ी दाल हो गई थी। तो उसमें हमने सबसे पहले आटा डाल दिया। आटा हमने जितना दाल था उसका थ्री अपॉन फोर के बराबर पहले आटा डाला है। उसके बाद हमने दो प्याज काट करके डाल दिया था, पांच हरी मिर्च डाल दिया, कसूरी मेथी और नमक डाल दिया। उसके बाद मैं इसे देखिए अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। आपको यहाँ पर इस बात का ध्यान देना है कि जितना भी दाल है उसमें हमें बहुत ज़्यादा आटा नहीं डालना। देखिए यहाँ पर हमने थोड़ा ही कम आटा डाला था, इसको मिक्स किया, अभी ये बहुत गीला गीला लग रहा है तो इसके बाद मैं थोड़ा सा और आटा मिला दूँगी। आटे का प्रपोर्शन यहाँ पर सही से रखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा आटा हम डाल देंगे तो फिर ये उतना अच्छा paratha और मिस्सी रोटी बन के तैयार नहीं हो जाता। देखिए हमने मतलब अभी भी मेरा आटा एकदम सॉफ्ट है, मतलब थोड़ा केयर करके हमें इसको बनाना पड़ेगा, बट ऐसा जब आटा हमारा रहता है तभी ये हमारा बहुत ही अच्छा बन करके paratha तैयार हो जाता है। देखिए अब मैं इसे अच्छे से गूंथ लिया है। अब हम आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे, इस आटे को अच्छे से सेट होने के लिए। अब मैं क्या करती हूँ कि कटोरी में थोड़ा सा पानी लेकर के उसमें थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ, जिससे हमारा मिस्सी रोटी बहुत ही अच्छा बन के तैयार हो जाता है। देखिए थोड़ा सा हमने लोई ले लिया है। अब उसको जैसे हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं परथन लगा करके आटे का, अब ले करके आटा फिर उसको हम अच्छे से बेल लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा केयरफुल होकर के ही काम करना पड़ेगा क्योंकि थोड़ा बहुत ही सॉफ्ट है ये आटा। तो बस इस तरह बेल करके एक साइड में वही नमक वाला पानी हमने लगा दिया और इसके बाद तवा मीडियम गरम तवा पर हमने पानी वाले पोर्शन को तवा पर डाल करके और अच्छे से उसे गरम कर लिया, पका लिया। जब एक साइड नीचे का थोड़ा लगे कि हमारा पक गया है तो ऐसे तवे को उल्टे कर उल्टा करके मीडियम फ्लेम पर हम अच्छे से धीरे धीरे करके एकदम अच्छे से इस मिस्सी रोटी को देखिए सेक लेते हैं। देखिए हमारी बहुत ही अच्छी मिस्सी रोटी बन करके तैयार ये हो गई थी और ये अंदर से एकदम सॉफ्ट था और ऊपर से अच्छा खासा क्रिस्पी था और अच्छा था खाने में, बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। आप देख रहे हैं कितने अच्छे से ये पका भी है। बस यहाँ पर आपको केवल आटे को ध्यान रखना है कि एक ही साथ आप हड़बड़ा करके पूरा आटा ना डाल दीजिएगा, थोड़ा थोड़ा आटा डालिएगा। अब हम जा रहे हैं देखिए बनाने paratha. देखिए हमने वही छोटा लोई ले लिया है, मतलब जितना मोटा बनाना चाहे उतना मोटा बना लेते हैं। तो थोड़ा हम मतलब डेढ़ रोटी के बराबर हमने यहाँ पर आटा वो ले लिया है लोई और एक देखिए मैं paratha बेल करके तवे पर डाली हुई हूँ।
अब अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा भी पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर से ज़रूर करिए। अब देखिए जो हमने तवा पर डाला हुआ था, अब दोनों साइड पकाने के बाद आप इसके ऊपर हल्का से रिफाइंड लगा सकते हैं, या तो अगर आपको बटर लगाना है तो आप बटर लगा लीजिए। और दोनों साइड से अच्छे से इसे थोड़ा दबा दबा करके क्रिस्पी होने तक अच्छे से सेक लीजिए। देखिए दोनों साइड मैं यहाँ पर तो हालांकि तेल ही लगा रही हूँ, रिफाइंड लगा रही हूँ, और दोनों साइड अच्छे से दबा दबा करके सेकने के बाद आप देखिएगा कि इस पराठे का कलर कितना ज़्यादा अच्छा हो जाता है। ये paratha देखने में जितना अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत ही अच्छा होता है। देखिए पराठे का कलर आप देखिए कितना अच्छा बन करके तैयार हो गया है। अक्सर हमारे घर में एकाएक प्लानिंग हो जाती है कि खाना बन गया और तब तक हो जाता है कि बच्चे कभी कुछ और मंगा लेते हैं, छुट्टियां चल रही हैं, बच्चे कुछ और कभी मंगा लेते हैं, या किसी का मन कुछ और हो जाता है तो दाल बच जाती है, फिर समझ में नहीं आता कि रहर के दाल का क्या किया जाए। अगर आप इस तरीके से रहर के दाल का यूज करेंगे तो घर के सभी लोग, बच्चे हो या बूढ़े, बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब।